हमीरपूर सदर कोतवाली छेतर में अधिवक्ताओं ने मरीज लेने जा रही एंबुलेंस के चालक को रास्ताना देने पर दिन दहाले एसपी आफिस के सामने मारा पीटा जबकि वहां मौझूद पुलिस तमाजबीन बनकर नजारा देखती रही छोटी सी बात ने कुछ ही द बन तरफा कारवाही का विरोथ कर रहे थे अपने साथी के साथ न्यान ना होता देख आमबुलेंस चालकों ने एक जुटता दिखाते हुए लगभख एक दरजन अम्बुलेंस को कोकोतवाली में खड़ा कर दिया इतना ही नहीं उन्होंने कोतवाली के सामने धरा दिया और ने डीम को ग्यापन देकर एंबुलेंस चालकों पर शराप पीकर मरीजों से अभधर वैवार का अरोप लगाया जिस पर डीम ने सीमो को जांच कराकर करवाही कादेज दिया है और उसके बाद में आके यहां पर उनके फिलापा फायर की और निर्दू जो गठना को जनों ने अंजाम दिया वो लोग बाहर हैं आराम से घूम रहे हैं हमारा एम्टी और पाइलेट को और उसमें पाइलेट को पकड़ लिया पुलिस वालों ने पकड़ लिया और थाने में बंद कर दिया है क्योंकि दोसी हमारे जो क्या कहते हैं वकी लोग थे उसमें दोसी वकी लोग थे उन्होंने जवरन उसको पाइलेट को पकड़ लिया बाहर निकाला उसके वाद उसमें हाता पाई कर दी उसके बाद पुलिस में बंद करवा दिया है और पुलिस ने अभी तक नहीं छोड़ है यह सामने की गटना है और इसके बाद यहां पर कोट वाली हमिपुर जन्पत में बंद है हमारा अभी और जबकि ओन लोगों को इन्हों ने बंद नहीं किया हमारे एंबुलेंस कर्मचारी 108 को बंद कर लिया है इससे हमारे इससे केस लेने में बड़ी दिक्कत हो रही है ह कि इस्टाफ कर दी गहीं है रोप दी गहीं है कोई के गारी केस नहीं कर रही है और मरीज परेसान है बार बार हमारे पास बहात्तर कॉलें आ चुकी अब तक